लहसुन की नई फसल बाजार में आ गई है। आमतौर पर इसकी नई फसल बाजार में आने के बाद भाव कम हो जाते हैं, लेकिन इस बार लहसुन का भाव घटने का नाम नहीं ले रहा है। रंग में थोड़ा साफ हो और साइज में बड़ा हो तो मंडी में ही यह चार सौ अस्सी रुपये किलो बिक रहा है। औसत साइज का लहसुन भी इस समय एक सौ रुपये पाव बिक रहा है। आपको पता है कि इसकी कीमत क्यों नहीं घट रही है? यदि नहीं जानते तो हम बता रहे हैं। आपने गौर किया होगा तो हर साल जाड़े में लहसुन महंगा हो जाता है। इसकी वजह है कि जाड़े में लहसुन की डिमांड बढ़ जाती है। आप इस साल नहीं, पिछले साल का जाड़ा याद कीजिए। उस समय पूसमाघ के चिल्ला जाड़ा में भी रिटेल में लहसुन 20 से 30 रुपए किलो बिका था। किसानों को तो उसकी कीमत 5 से 8 रुपए किलो मिली थी। इस वजह से इस बार लहसुन की फसल का रकबा घट गया। किसानों ने इसकी जगह कुछ और फसल की बुवाई की। किसान चाहे लहसुन की कम बुवाई करे, डिमांड तो वही रहेगी, इसलिए दाम चढ़ गए। गाजियाबाद में साहिबाबाद सब्जी मंडी के कारोबारी बताते हैं कि इस बार लहसुन की पैदावार पिछले साल के मुकाबले कम है, इसलिए मंडी में नई फसल की आवक कम है। पुरानी फसल का स्टॉक चुक गया है, इसलिए इसकी कीमत में खूब उछाल दिख रहा है। उनका कहना है कि अभी कई राज्यों में बारिश हुई है, इस वजह से फसल तैयार होने में देरी हो रही है। उम्मीद है कि अगले मार्च तक भरपूर फसल तैयार हो जाएगी, तब तक दाम में भी गिरावट होगी। Bureau report, market times TV.